दोस्तों घुटने में अगर दर्द हो रहा है या घुटने के उपर वाले हिस्से में अगर दर्द हो रहा है तो सबसे पहले हम डियाग्नोसिस कराएंगे और डियाग्नोसिस में क्या होता है कि हमारा एक MRI टेस्ट कराना होता है तो MRI में उसके रिपोर्ट में हमें पता चल पा पटेला, आप जानते होंगे घुटने के ऊपर जो चक्री होती है, जिसे हम लोग पटेला कहते हैं, जब हमारा पैर मूडता है, तो वह घुटने के बीश में आजाता है, और जब पैर सिधा होता है, तो उपर की ओर चलाता है, मैं थोड़ा सा मौडल में सिखाऊं, तो मेरा पैर का हिस्सा नीची वाला हिस्सा यह है और यह उपर वाला हिस्सा है यहां पर जो यह आप देख रहे हैं पोजिशन यह कलाता है हमारा पटिला इसी को चक्री कहते हैं उपर से टेंडन से यह हमारा जूड़ा रहता है और यह जब हम मोडते हैं तो हमारे घुटने के बीच म ने देखें गया और इसके ऊपर भी हमारा एक लेयर होता है जिसे हम cartilage कहते हैं और उस cartilage को articular cartilage करते हैं और या उपर वाला area अब यह जो है इस ऊपर वाले area में भी cartilage होता है वो भी articular cartilage होता है जब हम बहुत जज़्यादा रन करते है और जिसरा जो है वह है पटेलो फेमरल सिंड्रूम यह भी कह लगता है कॉंडोम अरसिया रैनर्स नहीं और पटेलो फेमरल सिंड्रूम यह तीनों एक ही वर्ड है उसके अलग-अलग प्राइबाची सब रहा है तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं घर बैठे उसके बारे में नमस्कार दोस्तों मैं डाक्टर मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं संजीवनी हेल्थ सुलूसन आज किस टॉपिक में हम बताएंगे कि कॉंडोम लसे पटेला जो घुटने के दर्ब का यह अर्लियर स्टेज में होता है उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं अपने घर बैठे ह को बिलकुल अंतक देखेगा और इसे अपलाई जरूर किजेगा चुकि जानते हैं कि हमारे द्वारा जो भी एक्सरसाइज बताया गया है वह सभी के सभी 100% कारगर है और आज तक मुझे लगता है कि लगभग 50,000 आदमियों ने अपने घुटने के दर्ब को तरह तरह के घ घुटने के दर्ब को ठीक किया है किनिको ACL का problem था वो ठीक हुआ है किनिका miniscus tear का problem था उनका ठीक हुआ है और किसी का grease की कमी हो गए थी उसको ठीक हुआ है इसके साथ साथ वैसे व्यक्ति भी जिनका चौसाट-पैंसाट एज के हो गए थे उनका भी घुटने के दर्द osteoarth इसका ग्रेट 3 भी था, वह भी ठीक हुआ है। दोस्तों, कॉंड्रो मलेसिय पटेला में तो आप समझ गया है कि हमारा जो उपर के चकरी होता है, यह जहां पर रगड़ खाता है, उसमें जो डैमेज हो जाता है, हमारा आर्टिकुलर कार्टिलेज, उसके वजह से वहाँ पर तो हमारा इस जगह पे भी पेन हो सकता है, दर्द हो सकता है, इस जगह पे भी दर्द हो सकता है, साइड में भी दर्द हो सकता है, अपर साइड के लिफ्ट और राइट में भी दर्द हो सकता है। तो इसे हम कॉंड्रो मलेसिय पटेला करते हैं, पटेलो फिंड्रोम करते है या फिर runners नहीं कहते हैं, तो इसको हम ठीक करेंगे अपने घर बैठे ही और exercise के माधिम से, इस exercise को करने के लिए हमें 5-6 exercise करना पड़ेगा, तो मुझकिर से लगता है कि 20 दिन तक आप जो कर लेंगे तो आपको 90% तक ठीक हो जागा, अगले 20 दिन भी अगर कर लेते हैं, तो आ में कुछ-कुछ supplement भी लेना होता है, उसके बारे में आगे में बताऊंगा, दोस्तों, कॉंड़ोमलेसे पटेला में सबसे जो पहला exercise करना होता है, चाहे तो आपके पास अगर जीम बॉल है, जो छोटा सा बॉल होता है, या बॉल है तो ठीक है, और अगर ये बॉल नहीं है तो किसी भी तरह का जो कुछन होता है, पिलो होता है, उसका सहरा ले सकते हैं, जिस पैर में हमें प्रोब्लम है, उस पैर को, किसी दिवाल के सहरे, मैं दिवाल के सहरे इस बॉल को रख रहा हूँ, और अपने इस पैर को, यहा पैर मैं सीधा रखूंगा, और इस पैर से हमे दिवाल के तरफ बॉल को प्रेस करना है बॉल को प्रेस करेंगे 15 से 20 सेकंड तक कौंट करेंगे 20 सेकंड के बाद फिर रिडैक्स फीड से मैं दुनों हाथ पीछे से हम बिलकुल आराम से सपोर्ट ले लेंगे अपना 20 सेकंड तक तबा कर रखेंगे इस तरह से उसके बाद फिर relax इस तरह से कम से कम हमें 20 repetition करना है दोस्तों इसमें दूसरा exercise करने के लिए इसी ball को हम यहाँ पर रखेंगे या फिर अगर आपके पास ball नहीं है तो आप pillow का इस्तमाल कर सकते हैं और अपने दोनों घुटने से इसे प्रेस करेंगे और उसके बाद भी हम 30 सेकंड तक रखेंगे इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच इस तरह से हम 30 सेकंड तक प्रेस किये हुए रहेंगे और उसका फिर relax फिर से हम अपने घुटने को दबाएंगे बॉल को और 30 से किंड तक रोकेंगे और फिर रिलेक्स इसको भी हमें कम से कम 20 रिपीटेशन करना है या हो गई बॉल से या फिर कुसन या पिलो से अब हमें क्या करना है दूसरा एक्सरसाइज इसमें करने के लिए हम लेट जाएंगे मान लिए कि हमारा लेट पैर में प्रोब्लम है तो दाहने पैर को मैं मोड के रखूँगा और इस पैर को बिलकुल इसके सहारे मैं उपर करूँगा और इसको अपने तरफ खीचने कोशिज करूँगा खीचिँगा सिर्फ खीचने कोशिज करूँगा और कुछ नहीं 15 सेकेंड तक रोकेंगे और फिर रिलेक्स फिर से उठाय, अपने पंजों को अपने तरफ खींचे, 15 सेकंड रोके, और फिर रिलाक्स इसको भी हमें कम से कम 20 रिपीटिस्म करना है, इस तरह से दूसरा एक्सर्चाइज कर लिए अब इसमें जो तीसरा एक्सर्चाइज है, वह यह है, करवट के बल लेट जाएंगे और उसके बाद अपने पैर को, जिस पैर में प्रोब्लम है, सपोज किजिए मैं दाहना पैर के कर रहा हूँ तो दाहना पैर को पीछे की तरफ मोड करके, हम अपने घुटने को मोड़ेंगे और इस तरह से पकड़े रहेंगे 20 सेकंड, 35, 30 सेकंड तक पकड़े रहेंगे, और उसका फिर रिलाक्स, ठीक है, इस तरह से हम घुटने को मोड़ेंगे और अपने नितंबूं पर इसे सटाएंगे, सटा कर रखे रहेंगे, और फिर 30 सेकंड के बाद फिर रिलाक्स देखेंगे, यहाँ पर से थोड़ा सा कट से आवाज आएगी, तो हमारा धीरे-धीरे वहाँ आवाज भी खत्म होगा कम से कम 20 रिपीटिशन करना है, इसके बाद जो चौथा एक्सरसाइज इसमें है, हुआ है कि हम अपने साइड से इस पैर को ऊपर करेंगे, कुछ देर रोकेंगे, उसके बाद फिर डॉन करेंगे, ठीक है, सपोज करें कि मेरा दाहिना का प्रोड्लम है, तो दाहिने पैर को हम बिल्कुल उपर इस तरह से रखेंगे, 15 से 20 सेकंड तक कॉंड करेंगे, उसके बाद फिर धीरे रिलाक्स, अब फिर से उठाएंगे, 15 से 20 सेकंड तक रोकेंगे, अब फिर रिलाक्स, ठीक है, या चौथा एक्सरसाइज हमें कम से कम 20 रिपीटिशन करना है, और या सारी एक्सरसाइज सुबह और साम, दोनों टाइम करें, तो आपको जल्दी रिकवर करेगा, एक एक्सरसाइज और मैं बता रहा हूँ, उसको अगर आप कर लेते हैं, तो रिकवरी में हमें और भी कम समय लाएगा, अपने दर्द को ठीक कर लेते हैं, तो कुछ दिन और एक्सरस हम करेंगे, तभी हमारा ठीक होगा, तो उसके लिए हमें अपने दोनों पैरों को मोड लेना है, अमोड करके अपने हाथ को बिल्कुल नीचे रखना है, और जिस तरह से हम लोग कमर का एक्सरसाइज करते हैं, उसमें ब्रिजिंग एक्सरसाइज करता है, वही को मिला करके हम करेंगे, इस तरह से अपने पैर को रखेंगे, अपने कमर को उठाएंगे, और 30 सेकेंड तक कॉंड करेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल, कोशीज तो रहे कि जहां आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, सामने में अगर घड़ी रहेगी, तो आपको कॉंड करने ज गनो हाथ नीचे सटा रहेगा, पैर मेरा दुनो मूडा हुआ है, लेकिन अपने यह पोर्सन को, इस पोर्सन को पेल भी केरिया को, बिल्कुल ब्रिजिंग एक्सरसाइज की तरह मैं उठाया हुआ हूँ, और बिल्कुल इस तरह से 30 सेकेंड तक रोकेंगे, उसका फिर नॉ वह एक्सरसाइज क्या है, कि हमें जिस पैर में प्रोडलम है, मानने कि हमको कॉंडुम अलेसे पटेला का प्रोडलम इसमें है, तो इस पैर को हम इस पे रख लेंगे, ठीक है, और उसके बाद इस पैर को हम अपने छाती के तरह सटाने कोशिस करेंगे, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से सटाएंगे 15 से 20 सेकंड तक रोकेंगे उसको रोकेंगे उसको रोकेंगे उसको रिलक्स कोशीज तो रहे कि हमारा कॉंडोम ले से पटेला का किसी एक नीमे हुआ है तो दोनों का नीका एकसरसाइज करें चुकि एकसरसाइज से क्या होता है अगर प्रोब्लम है तब तो वह ठीक होगा और दूसरा अगर प्रोब्लम नहीं है तो वह आने वाले दिन में भी प्रोब्लम नहीं होने देगा तो हम पहले से थोड़ा सा हिल्थ कॉंसेस हों 40 और 45 प्लस हो गया है तो हम उसे जरूर करें दोस्तों नी और थ्राग्रिस का जो अगला वीडियो आएगा उसमें आपको घुटने में कैसे हम ग्रीस को रिजिनरेट कर सकते हैं उसके वारे में बताया जाएगा तो आप अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब तो जरूर कर लेंगे वेल आइकन को दबा कर आल नोटिफिकेशन अन कर लेंगे ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालू तब आप तक सबसे पहले पहुँच सकें दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत